अगर ये ऑप्शन आप टिक नहीं करते हैं तो आपका आवेदन जो है हंड्रेड परसेंट रिवर्ट हो जाएगा, यानी कि अंचलाधिकारी द्वारा लौटा दिया जाएगा। तो आपको ये काम जो है हर हालत में करना है। नमस्कार दोस्तों, अगर आपका ज़मीन में खाता नंबर और प्लॉट नंबर गलती है तो उसे parimarjan plus के वेबसाइट से बहुत ही आसानी से सुधारा जा सकता है। लेकिन खाता नंबर प्लॉट नंबर सुधारने का सही प्रोसेस क्या है बहुत सा लोगों को ये पता नहीं होता है, या फिर इसके प्रूफ में खाता नंबर प्लॉट नंबर गलती है, इसके प्रूफ में क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है ये भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं हो पाता है। बहुत सारे लोग जो है गलत डॉक्यूमेंट अपलोड करके या फिर गलत तरीका से आवेदन कर देते हैं, जिसके कारण जो है वो आवेदन जो है बहुत दिनों तक कर्मचारी के पास पेंडिंग रह जाता है। कर्मचारी वो आवेदन को देखता है लेकिन वो जो है आगे पास नहीं करता है, क्योंकि उसको डॉक्यूमेंट सही से समझ में नहीं आता है, इसलिए वो आवेदन को जो है पेंडिंग में रहने देता है, उसे साइड कर देता है। खाता नंबर प्लॉट नंबर गलत है, इसका सही प्रोसेस क्या है, आपको कैसे आवेदन करना है और आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड करना है ताकि आपका काम जो है जल्दी से हो सके। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग जानते हैं किस तरह से आपको सही ढंग से परिमार्जन करना है। दोस्तों परिमार्जन करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर land record bihar टाइप करके गूगल पर इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको जो है यहाँ से नीचे आना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा parimarjan plus, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी जमाबंदी में सुधार करना है तो यहाँ से ये जमाबंदी में सुधार वाला पर ऑप्शन वाला पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। आपको जो है ये लॉगिन सेक्शन में लेके आएगा, आपको यहाँ से लॉगिन करना होगा। दोस्तों इसमें पहले से रजिस्टर आप किए हुए हैं तो आसानी से लॉगिन कर सकते हैं, अन्यथा जो है सबसे पहले आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, आप बहुत कम डिटेल को भर के जो है आसानी से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एक बार रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद जो है आपको यहाँ से एक बार अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। इस तरह से लॉगिन हो जाने के बाद आपको जो है फिर से यहाँ से परिमार्जन हेतु आवेदन करें पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ से डिजिटल जमाबंदी में सुधार वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से दो ऑप्शन मिलेगा, आपको जो है सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि आप जो है वर्ल्ड जमाबंदी में जो है पुराना जमाबंदी में सुधार करना चाह रहे हैं, इसलिए आपको जो है यहाँ से पहला वाला ऑप्शन को टिक करना है और यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है अपना जमाबंदी को यहाँ पर सर्च करेंगे, यानी कि अपना ज़मीन का यहाँ पर सर्च करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से जिला सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से अंचल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ उसके बाद यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से हल्का चयन करना है और इस तरह से मौजा का नाम यहाँ से चयन करना है। यहाँ पर जो है बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, तो इस सब ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन को सिलेक्शन करके अपना ज़मीन को सर्च करेंगे। तो चलिए हम यहाँ से भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या से सर्च कर लेते हैं।
इस तरह से जो है नीचे आपका ज़मीन इस तरह से दिखाई देगा। आपको जो है यहाँ से एक एरो मिलता है, इस एरो पर आप क्लिक करेंगे, इस तरह से आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों उसके बाद जो है आपका डिटेल जो है कुछ इस तरह से दिखाई देगा। नीचे रैयत का विवरण में जिनके नाम से ज़मीन है उनका नाम इस तरह से दिखाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कि आप रैयत में सुधार करना चाहते हैं, तो आपको जो है यहाँ से नो कर देना है। नो पर ऑलरेडी टिक ही रहेगा। नीचे फिर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है क्या आप खाता खेसरा में सुधार करना चाहते हैं, तो आपको जो है यहाँ पर यस कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर एस पर क्लिक करेंगे नीचे जो है एक नया टैब खुलेगा, जैसे कि सर्वर डाउन है इस वजह से थोड़ा सा समय ले रहा है। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर एक नया कॉलम जो है जनरेट हो गया है। आपको इसमें से पहले से जो भी प्लॉट नंबर और खाता नंबर दिया हुआ है यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। खाता नंबर प्लॉट नंबर को सुधारना है तो आपको जो है यहाँ से सबसे पहले आपको एस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद जो है आपके पास जो भी सही वाला खाता नंबर है यहाँ पर आप उसको टाइप करेंगे और जो भी प्लॉट नंबर है सही वाला उसको जो है आप यहाँ से टाइप करेंगे। और रकबा में भी सुधार करना चाहते हैं तो रकबा को भी जो आसानी से जो है यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। चौहद्दी आपको पता है तो यहाँ पर जो है आप चौहद्दी भी दे सकते हैं। दोस्तों आपकी ज़मीन में एक से अधिक प्लॉट है तो यहाँ से जो है नया प्लॉट को भी जोड़ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर नया प्लॉट जोड़े पर क्लिक करेंगे तो जो है एक नया कॉलम और जनरेट होगा। देख सकते हैं नीचे जो है एक नया कॉलम और जनरेट हुआ है। आपको जो है नया खाता नंबर यहाँ पर डालना है और जो भी प्लॉट नंबर है यहाँ पर डालना है और area जितना है यहाँ पर इस तरह से डालेंगे। और चौहद्दी आपको पता है तो यहाँ से चौहद्दी जो है डालेंगे, अन्यथा इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। दोस्तों इस तरह से दोनों प्लॉट डाल देने के बाद जो है आपको एक ज़रूरी काम और करना रहता है। अगर आप वो काम नहीं करते हैं तो आपका जो है आवेदन हंड्रेड परसेंट जो है रिवर्ट हो जाएगा, यानी रिजेक्ट हो जाएगा। वो काम क्या है कि जैसे ही आप दो प्लॉट डाले हैं, जैसे कि देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक प्लॉट डाले हैं और एक प्लॉट यहाँ पर नीचे डाले हैं। दो प्लॉट डालने के बाद जो है नीचे एक ऑप्शन मिलता है, उस ऑप्शन को जो है आपको टिक करना होगा। वो ऑप्शन है यहाँ पर कुल क्षेत्रफल। इस तरह से देखिएगा कुल क्षेत्रफल में जो है अभी कुल परिमाप यहाँ पर जीरो है, तो आपको जो है यहाँ पर कुल क्षेत्रफल पर एक बार क्लिक करना होगा। जैसे ही आप कुल क्षेत्रफल पर क्लिक करते हैं तो जो जो भी आपका टोटल रकबा है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन आप टिक नहीं करते हैं तो आपका आवेदन जो है हंड्रेड परसेंट रिवर्ट हो जाएगा, यानी कि अंचलाधिकारी द्वारा लौटा दिया जाएगा। तो आपको ये काम जो है हर हालत में करना है। दोस्तों अगर यहाँ पर दो प्लॉट नहीं है फिर भी आपको ये ऑप्शन को टिक करना है। जैसे कि हम यहाँ से एक प्लॉट को यहाँ से डिलीट कर देते हैं, तो हमने एक प्लॉट को जो है यहाँ से डिलीट कर दिए हैं। उसके बाद जो है आपको देखिए यहाँ पर हमने दूसरा प्लॉट को डिलीट कर दिया है, यहाँ पर सिर्फ एक ही प्लॉट एक ही खाता यहाँ पर दिखा रहा है। उसके बावजूद भी आपको यहाँ से कुल क्षेत्रफल पर क्लिक करना होगा, क्योंकि अभी जो है यहाँ पर देखिए कुल परिमाप में यहाँ जीरो दिखा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर आपको कुल क्षेत्रफल में क्लिक करना होगा, तभी जो है आपका काम होगा, यानी कि तभी जो है यहाँ पर टोटल रकबा शो करेगा।
तो इस तरह से कुल क्षेत्रफल पर क्लिक कर लेने के बाद जो है आपको इस तरह से नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो है आपको यहाँ से डॉक्यूमेंट अपलोड वाला सेक्शन में आना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ से डॉक्यूमेंट अपलोड का जो सेक्शन है इसमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ से भूमि विवरण में सुधार वाला ऑप्शन को टिक कर लेना है। यही ऑप्शन जो है आपको सिलेक्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से उसके बाद जो है यहाँ से आपको दस्तावेज का नाम में बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, तो आपको जो है इसमें से कोई एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। दोस्तों अगर आपके पास पुराना रसीद है, कर्मचारी के हाथ से कटा हुआ रसीद है, तो उसको जो है अपलोड कर सकते हैं, लेकिन आप जो भी खाता नंबर प्लॉट नंबर डाले हैं वो जो है उसमें सही सही होना चाहिए। अगर आपके पास रजिस्ट्री पेपर है यानी कि केवाला है तो वो वाला भी यहाँ पर लोड कर सकते हैं। उसके लिए जो है आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, अन्य अंचल अभिलेख की छायाप्रति। या फिर आप ऐसा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं जो कि इसमें से ऑप्शन में नहीं दिखा रहा है तो जो है उसके लिए भी आप यहाँ से अन्य वाला अदर वाला सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट में क्या नंबर है यहाँ से डॉक्यूमेंट नंबर को टाइप करेंगे और उस डॉक्यूमेंट में देखिएगा एक डेट लिखा हुआ रहेगा, उस डेट को जो है आपको यहाँ पर टाइप करना है और जो भी जो भी डॉक्यूमेंट को बनाया है यहाँ पर जो है उसका नाम लिखेंगे। अगर नहीं पता है तो यहाँ से एन और एल लिख सकते हैं, यानी कि नोट अवेलेबल। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट को जो है पीडीएफ फाइल बना के आपको एक एमबी से नीचे का यहाँ पर अपलोड करना है। तो दोस्तों पीडीएफ जो है बहुत ही आसानी से अपलोड हो जाएगा क्योंकि एक एमबी जो है बहुत बड़ा साइज है, तो आपको जो है आसानी से अपलोड कर सकते हैं। सब कुछ क्लियर हो जाने के बाद आपको जो है यहाँ से प्रीव्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आपका जो भी डिटेल है उस तरह से एक बार प्रीव्यू होगा, आपको जो है एक बार सब डिटेल को जो है बारीकी से मिला लेना है। मिलाने के बाद जो है आपको फिर से यहाँ से शपथ पत्र को स्वीकार करना है। शपथ पत्र को स्वीकार करने के लिए यहाँ से क्लिक here for accept पर क्लिक करेंगे तो जो है यहाँ पर एक नया शपथ पत्र खुलेगा। कुछ इस तरह से शपथ पत्र खुलता है। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे आना है, यहाँ से एक रेड वाला ऑप्शन पर मिलेगा एक्सेप्ट, आपको यहाँ से टिक कर देना है और यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको फिर से नीचे आना है और नीचे आने के बाद जो है आपको यहाँ से फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। दोस्तों फाइनल सबमिट हो जाने के बाद जो है आपको इस तरह का रिसीविंग जनरेट हो जाएगा, आपको इस तरह का रिसीविंग मिल जाएगा। आपको जो है इसको प्रिंट रख लेना है, प्रिंट कर लेना है। इसमें जो है आवेदन संख्या दिया हुआ रहता है, इससे इसके माध्यम से जो है आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। स्टेटस चेक करने के लिए जो है आपको वापस आना है इसी वेबसाइट पर और नीचे इस तरह से आएंगे और क्लिक नीचे आएंगे सबसे नीचे तो यहाँ जो है एक ऑप्शन मिलेगा parimarjan plus आवेदन स्थिति देखें, आपको इस पर क्लिक करके यहाँ से जो है जिला सेलेक्ट करेंगे, अंचल सेलेक्ट करेंगे और जो भी आवेदन संख्या आपको मिला है यहाँ से आवेदन संख्या टाइप करेंगे और यहाँ से सर्च पर क्लिक करके उसका स्टेटस देख सकते हैं, उसका स्थिति देख सकते हैं कि अभी जो वहाँ अभी जो है वो कहाँ पर पेंडिंग है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग के वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।